Hello everyone, welcome back. जैसे कि आप लोग को पता है कि हम कर रहे हैं Geometry का chapter number 1, that is basic concepts of geometry, और इसमें हमने Practice set 1.1 और Practice set 1.2 जो है उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स और उसके प्रैक्टिस सेट पूरे अच्छे से सॉल्व कर लिए हैं। आज हम लोग Practice set 1.3 का बेसिक कॉन्सेप्ट देखेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है हमारे Practice set 1.3 के वो ये है, ठीक है। यहाँ पे मैंने पूरा चार्ट बना के रखा है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होता है और फिर हम लोग देखेंगे Converse of conditional statement क्या होता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि Postulates क्या होते हैं, फिर वी विल सी कि Theorem क्या होता है, Proof क्या होता है। And there are two types of proof, number 1 direct proof and indirect proof. तो ये सारे टॉपिक्स आज हम लोग कवर करने वाले हैं। और आज का थोड़ा सा जो टॉपिक है ना वो बोरिंग लगेगा, मतलब बहुत लोगों को इंटरेस्टिंग भी लग सकता है, क्योंकि आज का जो टॉपिक है ना इसमें थोड़ा सा, अ, इंग्लिश आने वाला है, दैट इज इंग्लिश ग्रामर जो होता है ना हमारा, वो आने वाला है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं कि what is conditional statement and then we will see converse of conditional statement. ये दोनों का लिंक है, ठीक है। और वैसे ही जो हमारे Postulates, Theorem और Proof, ये जो है ये तीनों का लिंक है। तो ऐसे मैं थोड़ा सा आपको समझा रही हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि ये पूरे लेक्चर में क्या होने वाला है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का लेक्चर विद Conditional statements. यानी कि सबसे पहले Conditional statements क्या होते हैं वो देखेंगे। तो यहाँ पे क्या दिया है, The statements which can be written in the if then form are called conditional statements. यानी कि यहाँ पे क्या दिया है, जो भी हमारे स्टेटमेंट्स क्या होते हैं if then के फॉर्म में होते हैं तो वो होते हैं हमारे Conditional statements. ओके, समझ में आया? यानी कि यहाँ पे देखो, अगर आपको कुछ स्टेटमेंट ऐसे दिखते हैं जैसे कि इफ और देन के फॉर्म में दिखते हैं, ठीक है, इफ होगा और यहाँ पे कुछ लिखा होगा, सपोज करो कि यहाँ पे कुछ लिखा है ए, ठीक है, इफ ए देन बी, तो यहाँ पे देखो ये जो स्टेटमेंट है ए के जगह पे कुछ लिखा हुआ होगा और बी के जगह पे भी कुछ लिखा हुआ होगा। ओके, ये मैं थोड़ा सा छोटा सा एग्जाम्पल ले रही हूँ आपको समझाने के लिए, वैसे तो आगे बहुत एग्जाम्पल्स आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पे देखो Conditional statements क्या होते हैं, ऐसे स्टेटमेंट्स होते हैं जो इफ देन के फॉर्म में होते हैं। तो यहाँ पे देखो इफ ए देन बी, ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो क्या है, एक कंडीशनल स्टेटमेंट है बिकॉज ये इफ देन के फॉर्म में है, ठीक है, समझ में आया? तो कंडीशनल स्टेटमेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं, जो हमारे इफ देन के फॉर्म में जो हमारे स्टेटमेंट होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं Conditional statements. अब यहाँ पे देखो आगे क्या लिखा है, the part of the statement following if is called the antecedent and the part following then is called the consequent. Okay, यानी कि इसका मतलब क्या है कि इफ के बाद जो हमारा स्टेटमेंट होता है, यानी कि इफ के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंटीसीडेंट। क्या बोलते हैं? एंटीसीडेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा एंटीसीडेंट, और देन के बाद जो हमारा स्टेटमेंट होता है, यहाँ पे देखो क्या लिखा है कि जो भी पार्ट क्या होगा फॉलोइंग देन, उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट। तो ये देन के बाद जो भी हमारा लिखा हुआ होता है उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट। क्या बोलते हैं? कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं। ठीक है, तो समझ में आया कंडीशनल स्टेटमेंट का डेफिनेशन। कंडीशनल स्टेटमेंट ऐसे स्टेटमेंट होते हैं जो इफ देन के फॉर्म में होते हैं, और इफ के बाद जो भी हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंटीसीडेंट, और देन के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट। अब इसको थोड़ा सा हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। For example consider the statement. अब यहाँ पे देखो हमारे पास एक स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट क्या है? The diagonals of a rhombus are perpendicular bisector of each other. अब यहाँ पे देखो ये जो स्टेटमेंट है ना, ये हमारा असर्टिव स्टेटमेंट है, ठीक है। आपने इंग्लिश ग्रामर तो पढ़ा ही होगा। ये हमारा कौन सा स्टेटमेंट है? असर्टिव स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं या इसको हम लोग डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। दिस इज आवर असर्टिव और we can also write declarative statement, क्योंकि यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है वो हमको क्या कर रहा है, कुछ डिक्लेयर कर रहा है, यानी कि कुछ इंफॉर्मेशन हमको प्रोवाइड कर रहा है, राइट। तो ये क्या होगा हमारा डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट होगा। यहाँ पे देखो कोई स्टेटमेंट ने हमसे क्या डिक्लेयर किया है या हमको क्या इंफॉर्मेशन दी है। The diagonals of a rhombus are perpendicular bisector of each other, यानी कि यहाँ पे क्या बोला है, जो भी हमारा क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, रोम्बस होता है, तो उसके जो डायगोनल्स होते हैं ना वो क्या होते हैं, एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, बरोबर। यहाँ पे हमको एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है, तो this is our declarative statement. अब यहाँ पे देखो ये जो स्टेटमेंट है ना, इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, कंडीशनल फॉर्म में लिख सकते हैं। ओके, हम लोग क्या कर रहे हैं, कंडीशनल स्टेटमेंट्स को पढ़ रहे हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा स्टेटमेंट है इसको हम लोग क्या करेंगे, कंडीशनल फॉर्म में लिखेंगे। And what is conditional statement? जो भी स्टेटमेंट हमारे इफ देन के फॉर्म में होते हैं दैट इज कंडीशनल स्टेटमेंट। तो अभी देखो इसी स्टेटमेंट को हम लोग कैसे कंडीशनल स्टेटमेंट में चेंज करते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, if the given quadrilateral is a rhombus then its diagonals are perpendicular bisector of each other. तो ये है हमारा conditional statement. Okay, this is our what, this is our conditional statement. Conditional statement क्या होते हैं, जो इफ देन के फॉर्म में होते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हमारा डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट था, इसको हमने कंडीशनल फॉर्म में लिखा। ओके, यहाँ पे देखो ये दोनों स्टेटमेंट क्या है, एक ही है, यानी कि इनका जो मीनिंग है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। बस यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है इसको हम लोग बोलेंगे conditional statement and this is declarative statement. Okay, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, यहाँ पे क्या लिखा है, फिर से एक बार पढ़ो। देखो यहाँ पे इफ आया, ये है हमारा इफ, और यहाँ पे देखो देन है।
है ना। तो जो भी स्टेटमेंट इफ देन के फॉर्म में होते हैं दैट इज कंडीशनल स्टेटमेंट। यहाँ पे क्या लिखा है देखो, if the given quadrilateral is a rhombus, यानी कि अगर जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है वो क्या है, रोम्बस है, then its diagonal are perpendicular bisector of each other. तो क्या होगा कि उसके जो डायगोनल्स होंगे वो क्या होंगे, एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे इसका मतलब क्या कि ये जो रोम्बस के जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं और क्या होते हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। तो ये है हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट। अब यहाँ पे देखो एक और एक चीज बताई थी, यहाँ पे जो इफ के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है, यानी कि इफ के बाद जो भी लिखा हुआ होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंटीसीडेंट, और देन के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट, बरोबर। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट क्या होगा बताओ। तो यहाँ पे देखो इफ के बाद ये जो लिखा है ना, the given quadrilateral is a rhombus, तो यहाँ पे देखो ये क्या होगा हमारा एंटीसीडेंट होगा, ओके। और देन के बाद जो लिखा हुआ होता है वो क्या होता है हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होता है, ठीक है। तो ये देखो ये है हमारा, ये है हमारा व्हाट, एंटीसीडेंट। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ एंटीसीडेंट, और यहाँ पे ये जो है देन के बाद जो लिखा है दैट इज कॉन्सिक्वेंट। तो आई होप आपको कंडीशनल स्टेटमेंट अच्छे से पता चल गया होगा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं कन्वर्स, यानी कि जो कंडीशनल स्टेटमेंट होता है ना उसका कन्वर्स क्या होता है वो हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, converse of a conditional statement, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, if the antecedent and consequent in a given conditional statement are interchange the resulting statement is called the converse of the given statement. देखो कितना इजी डेफिनेशन है कि यहाँ पे देखो converse of a conditional statement क्या होता है कि अगर सपोज करो कि हमारे पास क्या है, एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, ठीक है, हमारे पास क्या है, कंडीशनल स्टेटमेंट है, और अगर हम लोग क्या करते हैं उसके एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को क्या करते हैं, इंटरचेंज करते हैं, तो जो हमको रिजल्ट में स्टेटमेंट मिलेगा ना वो क्या होगा, हमारा कन्वर्स हो जाएगा वो गिवन स्टेटमेंट का, यानी कि किसका कन्वर्स हो जाएगा, जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट जो गिवन है ना उसका कन्वर्स हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया तो बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, मैं अच्छे से समझाती हूँ। जैसे कि सपोज करो कि हमारे पास क्या है, एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो ध्यान से सुनना, बहुत इजी है ये, हार्ड नहीं है, बहुत इजी है, थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा लेकिन प्लीज इसको समझना क्योंकि एमसीक्यूज में आ सकते हैं ना ऐसे टाइप के क्वेश्चन। तो सपोज करो हमारे पास एक कंडीशनल स्टेटमेंट है और कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होता है बताओ, जो इफ और देन के फॉर्म में होते हैं, बरोबर, यानी कि इफ देन के फॉर्म में होते हैं। तो यहाँ पे सपोज करो कि हम लोग एक बहुत ही सिंपल कंडीशनल स्टेटमेंट लेते हैं और वो क्या है, इफ ए then B. Okay, तो ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है। और अगर सपोज करो कि हमको क्या करना है, ये कंडीशनल स्टेटमेंट का कन्वर्स लिखना है, ओके, कन्वर्स लिखना है, तो converse of a conditional statement क्या होता है कि अगर हम लोग ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट होता है ना, उसके एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को इंटरचेंज कर देते हैं, तो हमको जो रिजल्ट में स्टेटमेंट मिलेगा वो क्या होगा, हमारा converse of a conditional statement होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है उसका एंटीसीडेंट क्या है, ए है, और कॉन्सिक्वेंट क्या है, बी है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो एंटीसीडेंट है और जो कॉन्सिक्वेंट है ना उसको इंटरचेंज कर देंगे। ठीक है, तो यानी कि बी यहाँ पे आ जाएगा, ओके, और ध्यान करके यहाँ पे आएगा हमारा ए, यानी कि यहाँ पे जो हमारा एंटीसीडेंट है वो यहाँ पे हमारा कॉन्सिक्वेंट बन जाएगा। ओके, तो यानी कि यहाँ पे देखो converse of a conditional statement क्या होता है कि जब हम क्या करते हैं, जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट होता है, this is our conditional statement, उसके एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को इंटरचेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने क्या किया है, जो हमारा एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट था इस कंडीशनल स्टेटमेंट का, उसको इंटरचेंज कर दिया है। तो रिजल्ट में ये जो हमको स्टेटमेंट मिला है, देखो रिजल्ट में ये जो स्टेटमेंट हमको मिला है वो क्या होता है, हमारा converse of the given statement. यानी कि ये क्या है, कन्वर्स है, ये क्या है, कन्वर्स है। किसका कन्वर्स है, ये जो हमारा गिवन स्टेटमेंट है ना उसका कन्वर्स है। ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे और क्या लिखा है, if a conditional statement is true its converse is not necessarily true. यानी कि यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर सपोज करो कि हमारा जो कंडीशनल स्टेटमेंट है ना वो क्या है, ट्रू है। ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारा जो कन्वर्स होगा, जो कन्वर्स होगा वो भी क्या होगा, ट्रू होगा। यानी कि कन्वर्स ट्रू भी हो सकता है या वो फॉल्स भी हो सकता है। समझ में आया? यानी कि यहाँ पे क्या दिया है कि अगर हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, तो इसका मतलब ये जरूरी नहीं है कि जो कन्वर्स होगा वो भी क्या होगा, ट्रू होगा। यानी कि वो ट्रू हो सकता है लेकिन फॉल्स भी हो सकता है। इसको अभी थोड़ा सा हम लोग और डिटेल में देखेंगे। यानी कि अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है और ये जो कन्वर्स है वो दोनों साथ में देखेंगे। ठीक है, तो चलो दो एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल देखेंगे कंडीशनल स्टेटमेंट, सबसे पहले हम लोग देखेंगे। ठीक है, जो ऊपर हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट हमने लिया था एग्जाम्पल में वही लेंगे। क्या लिखा है यहाँ पे देखो, कंडीशनल स्टेटमेंट का ये एग्जाम्पल है, इफ देन के फॉर्म में है ना ये स्टेटमेंट, देख लो यहाँ पे देखो इफ और देन के फॉर्म में ये स्टेटमेंट है, तो ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है। ठीक है, इसको रीड करते हैं। If a quadrilateral is a rhombus then its diagonals are perpendicular bisector of each other. ठीक है, ऑफ ईच अदर, यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा आ गया। ओके, फिर से एक बार पढ़ लेते हैं क्या दिया है। If a quadrilateral is a rhombus then its diagonal are perpendicular bisector of each other. अब यहाँ पे देखो ये कंडीशनल स्टेटमेंट है, तो इस कंडीशनल स्टेटमेंट का एंटीसीडेंट क्या होगा, कॉन्सिक्वेंट क्या होगा, चलो बताओ, क्योंकि ऐसे टाइप के क्वेश्चन हमको एमसीक्यूज में पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे देखो इफ के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है, ये जो ऑरेंज कलर में अभी मैं जो अंडरलाइन कर रही हूँ ना, ये क्या होगा हमारा एंटीसीडेंट होगा, ठीक है। This is what, this is antecedent, okay, antecedent. और यहाँ पे देखो कॉन्सिक्वेंट क्या होगा हमारा, तो यहाँ पे देखो ये जो पर्पल कलर में अभी हम लोग जो अंडरलाइन कर रहे हैं वो हो जाएगा हमारा consequent, okay, this is our consequent. तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ दिस इज अवर कॉन्सिक्वेंट। अब यहाँ पे देखो कन्वर्स का डेफिनेशन हमने क्या, कन्वर्स का डेफिनेशन क्या होता है हमारा, ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है। सपोज करो कि अभी हमको क्या करना है, इसका कन्वर्स लिखना है। तो कन्वर्स का डेफिनेशन क्या होता है कि जब हम क्या करते हैं, हमारे कंडीशनल स्टेटमेंट के एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को इंटरचेंज कर देते हैं तो रिजल्ट में जो हमको स्टेटमेंट मिलेगा वो हो जाएगा हमारा कन्वर्स, ठीक है। तो ये देखो ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, इसका कन्वर्स क्या होगा, अभी ये जो कॉन्सिक्वेंट है ना वो यहाँ पे आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैं पर्पल कलर में अंडरलाइन कर रही हूँ, तो अब जो हमारा कॉन्सिक्वेंट है ना वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देखो इतना बड़ा हो गया है वो, क्योंकि थोड़ा सा हम लोग को जो स्टेटमेंट लिख रहे हैं वो मीनिंगफुल भी लगना चाहिए ना, इसलिए थोड़ा सा बड़ा हो गया, कोई बात नहीं। और जो हमारा एंटीसीडेंट है ना वो यहाँ पे आ गया है, यानी कि अभी यहाँ पे क्या हुआ है कि जो कॉन्सिक्वेंट और एंटीसीडेंट है वो इंटरचेंज हो गए हैं, ओके। यहाँ पे देखो इफ, और यहाँ पे क्या होगा हमारा, ये जो कॉन्सिक्वेंट है वो यहाँ पे आ गया है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, if the diagonals of a quadrilateral are perpendicular bisector of each other then it is a rhombus. और यहाँ पे अगर देखोगे तो रोम्बस कहाँ पे है, यहाँ पे है, एंटीसीडेंट पे है, लेकिन यहाँ पे रोम्बस कहाँ पे आ गया है, यहाँ पे आ गया है, ठीक है। वैसे ही अगर तुम लोग यहाँ पे देखोगे perpendicular bisector of each other यहाँ पे है और वो यहाँ पे आ गया है, देखो perpendicular bisector of each other. तो यहाँ पे देखो कन्वर्स स्टेटमेंट को थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। क्या दिया है कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है एक दूसरे के, तो इसका मतलब वो क्वाड्रिलेटरल क्या है, रोम्बस है, ठीक है। और यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट जो था वो क्या था कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल क्या है, रोम्बस है, तो इसका मतलब उसके डायगोनल्स क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है एक दूसरे के, ठीक है। तो ये क्या है हमारे, आ, ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है और ये उसका कन्वर्स है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे देखो मैंने आपको एक लाइन बताई थी, यहाँ पे ये जो लाइन है ना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्या दिया था यहाँ पे कि अगर कंडीशनल स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, इसका मतलब ये जरूरी नहीं है कि हमारा कन्वर्स भी क्या होगा, ट्रू होगा, वो फॉल्स भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखो ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है वो क्या है, ट्रू है कि फॉल्स है, बताओ। तो थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं हम लोग। क्या दिया है कि अगर हमारा क्वाड्रिलेटरल क्या है, रोम्बस है, तो उसके डायगोनल्स क्या होंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे ईच अदर के। हाँ ये ट्रू है, ये सच है ना कि diagonals of the rhombus are perpendicular bisector of each other, ये ट्रू है। तो इसका कन्वर्स क्या है, इसके कन्वर्स को समझते हैं कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल, अगर एक क्वाड्रिलेटरल है उसके डायगोनल्स क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ईच अदर के, यानी कि एक दूसरे के, तो मतलब वो हमारा रोम्बस होगा।
क्या ये स्टेटमेंट आपको ट्रू नजर आ रहा है? यस। यहाँ पे क्या दिया है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल है, इसको अच्छे से समझो, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छे से समझो। यहाँ पे क्या दिया है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल है हमारे पास और उसके डायगोनल्स क्या करते हैं एक दूसरे को, आ, मतलब उसके डायगोनल्स क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो इसका मतलब क्या वो रोम्बस हो सकता है? यस, ऑब्वियसली हो सकता है, वो क्वाड्रिलेटरल रोम्बस हो सकता है, यानी कि ये भी क्या है हमारा ट्रू है। यानी कि यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट और यहाँ पे जो उसका कन्वर्स है वो दोनों ही क्या निकले, ट्रू निकले। तो यहाँ पे क्या दिखा, यहाँ पे क्या लिखा है, in the above example the statement, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है and its converse are true, यानी कि they both are what true. लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता है। क्या हमेशा नहीं होता है कि कभी-कभी क्या होता है कंडीशनल स्टेटमेंट ट्रू होते हैं लेकिन उनके कन्वर्स फॉल्स आ जाते हैं, और वो अभी हम लोग एग्जाम्पल देखने वाले हैं, ठीक है। Now consider the following example, ये हमारा सेकेंड एग्जाम्पल होगा। तो यहाँ पे देखो ये कंडीशनल स्टेटमेंट होगा हमारा और ये इसका कन्वर्स होगा। तो अभी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि व्हाट इज कंडीशनल स्टेटमेंट, जो इफ देन के फॉर्म में होते हैं दैट इज कंडीशनल स्टेटमेंट। तो ये हमारे कंडीशनल स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इफ दिख रहा है आपको और यहाँ पे आपको देन भी दिख रहा है ना, तो ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये बताओ कि एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट क्या होगा। तो इफ के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है ये होता है हमारा एंटीसीडेंट, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा एंटीसीडेंट। और देन के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है, इसके लिए दूसरा कलर ले लेते हैं, तो येलो ले लेते हैं। तो देन के बाद जो हमारा पार्ट ऑफ स्टेटमेंट होता है दैट इज कॉन्सिक्वेंट, ये हो गया हमारा कॉन्सिक्वेंट, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इस कंडीशनल स्टेटमेंट का कन्वर्स लिखेंगे। तो कन्वर्स क्या हो गया कि जब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है इसके एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को क्या करेंगे, इंटरचेंज कर देंगे, तो हमको जो रिजल्ट में स्टेटमेंट मिलता है वो होता है हमारा converse of the given statement, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये क्या हो जाएगा हमारा, ये जो यहाँ पे कॉन्सिक्वेंट था ना वो यहाँ पे आ गया है ना, और जो हमारा एंटीसीडेंट था वो यहाँ पे आ गया, तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा एंटीसीडेंट, ठीक है। इसलिए यहाँ पे इसको पिंक कलर में कर रहे हैं। ये यहाँ पे आ गया और ये यहाँ पे आ गया। देखो मतलब क्या हुआ ना, मैं बताती हूँ। ऐसा था हमारा कुछ statement, that is if A then B, है ना, ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट था। अब हम क्या करेंगे, इसका कन्वर्स लिखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, इफ बी देन ए, यानी कि हमने क्या किया, ये जो एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट था उसको इंटरचेंज कर दिया, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पे देखो ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, इसको अच्छे से समझते हैं। क्या दिया है यहाँ पे, if a number is a prime number then it is even और ऑड, ठीक है, ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है। अब कन्वर्स क्या होगा, if a number is even और ऑड, यहाँ पे इवन और ऑड है तो यहाँ पे आएगा ना, इसको थोड़ा सा इंग्लिश में अच्छे से इसका ग्रामर सुधार के हमको पूरा स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, if a number is even और odd then it is a prime number, okay. तो यहाँ पे देखो ये वाला जो स्टेटमेंट है वो क्या बोल रहा है, थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश करती हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर एक नंबर क्या है, प्राइम नंबर है, तो वो क्या हो सकता है, इवन और ऑड हो सकता है। और यहाँ पे ये जो कन्वर्स है उसका मतलब क्या है कि अगर एक नंबर है और वो क्या है, इवन और ऑड है, तो इसका मतलब वो क्या है, प्राइम नंबर है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है, in the in this example the statement is true but its converse is false. यानी कि यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ना वो क्या है, ट्रू है, लेकिन इसका जो यहाँ पे नीचे जो कन्वर्स है ना वो क्या है, फॉल्स है। तो जरा हम लोग देखते हैं कि ये ट्रू क्यों है। ओके, ट्रू फॉल्स का चक्कर तो हमको देखना पड़ेगा। यहाँ पे देखो इसको फिर से समझते हैं। यहाँ पे क्या दिया है कि अगर एक नंबर क्या है, प्राइम नंबर है, तो इसका मतलब वो क्या हो सकता है, इवन और ऑड दोनों हो सकता है। यस, ये तो सच बात है, है ना। यहाँ पे देखो हमारे प्राइम नंबर्स कौन कौन से हैं, टू, थ्री और कौन है हमारा prime number, five, seven, eleven and so on. तो यहाँ पे क्या दिया है कि अगर क्या है, अगर नंबर क्या है, प्राइम नंबर है, तो इवन और ऑड वो मतलब इवन और ऑड दोनों हो सकता है। हाँ, ये तो सच है कि अगर हम हमारे जो प्राइम नंबर है वो इवन और ऑड दोनों है, जैसे कि ये इवन है और ये ऑड है, ये ऑड है, ये ऑड है और ये भी ऑड है, यानी कि इवन और ऑड दोनों ही क्या होते हैं, हमारे प्राइम नंबर होते हैं। ओके, प्राइम नंबर में आपको इवन ऑड दोनों मिलेगा। और अभी ये कन्वर्स क्या बोलता है हमको, if a number is even और odd then it is a prime number. यानी कि यहाँ पे क्या दिया है कि अगर एक नंबर क्या है, इवन और ऑड है, तो इसका मतलब वो प्राइम नंबर होगा ही होगा। अरे ये कैसे हो सकता है? अभी देखो अगर मैं आपको एक नंबर बताऊं, ये है नंबर फोर, ठीक है, ये क्या है हमारा इवन नंबर है, लेकिन ये तो प्राइम नंबर नहीं है। वैसे ही अगर मैं आपको बताऊं नाइन, नाइन क्या है हमारा ऑड नंबर है, है ना, लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं है। तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट तो फॉल्स हो गया ना। यहाँ पे ये स्टेटमेंट क्या बोलता है कि अगर एक नंबर है, मतलब अगर नंबर क्या है इवन और ऑड है, जैसे कि ये इवन है और ये ऑड है, तो मतलब वो प्राइम नंबर होगा। अरे ये तो गलत है, ये तो प्राइम नंबर नहीं है, तो ये क्या हो गया, ये जो है वो हमारा फॉल्स हो गया। ओके, तो यहाँ पे वही लिखा है कि यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है वो तो पक्का ट्रू है, लेकिन हमारा इसका जो कन्वर्स है वो फॉल्स निकला। तो जैसे कि आपको ऊपर मैंने पहले ही बताया था, क्या बताया था कि आ, ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर हमारा, एक मिनट कहाँ पे है, हाँ यहाँ पे है, ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर Conditional statements क्या है ट्रू है तो उसका कन्वर्स भी क्या होगा, ट्रू होगा। नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है, वो ट्रू हो सकता है और फॉल्स भी हो सकता है, दोनों के चांसेस है। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल में क्या था, फर्स्ट एग्जाम्पल में हमारा Conditional statements भी ट्रू था और उसका कन्वर्स भी ट्रू था, और सेकेंड एग्जाम्पल में हमारा Conditional statement ट्रू था लेकिन उसका कन्वर्स फॉल्स निकला। तो आई होप आपको ये कंडीशनल स्टेट, Conditional statements और उसका जो कन्वर्स है वो क्या होता है वो पता चल गया होगा। फिलहाल के लिए आपके लिए बस इतना बहुत काफी है, क्योंकि अगर आप लोग थोड़ा सा हायर स्टैंडर्ड में जाओगे, दैट इज इलेवेंथ ट्वेल्थ में, तो आपको इसके बारे में और थोड़ा सा डिटेल में समझने मिलेगा। लेकिन आई थिंक अभी फिलहाल के लिए इतना बहुत है, ठीक है, ज्यादा हायर लेवल का मुझे नहीं पढ़ाना आपको, वरना कंफ्यूज हो जाओगे। तो यही था हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट के ऊपर। चलो अभी हम लोग देखते हैं कि Postulates, Theorems एंड Proof क्या होते हैं, ठीक है। तो ये सबको अभी हम लोग देखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि Postulates क्या होता है एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे कि Theorems क्या होते हैं and then we will see कि Proof क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि Proof जो है वो दो टाइप के हैं, one is direct proof and second is indirect proof. तो ये सब कुछ हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग थियोरी देखते हैं क्या लिखा है। We have studied many properties of angles, triangles and quadrilaterals through activities. यानी कि हमने एट्थ स्टैंडर्ड में बहुत सारे प्रॉपर्टीज देखे हैं एंगल्स, ट्रायंगल्स और क्वाड्रिलेटरल के, राइट। जैसे कि अगर आपको याद नहीं आ रहे हैं तो कुछ प्रॉपर्टी मैं आपको याद दिला देती हूँ। जैसे कि आपने ट्रायंगल्स के बारे में बताओ क्या पढ़ा है कि ट्रायंगल्स के जो सारे एंगल्स होते हैं जब हम उनका क्या करते हैं सम लेते हैं तो वो हमको किसके इक्वल मिलता है, 180 डिग्री के इक्वल मिलता है, right. We know that sum of all the angles of the triangles is 180 degree. तो ये एक प्रॉपर्टी हो गई ना ट्रायंगल की। वैसे ही आपने क्वाड्रिलेटरल के बारे में पढ़ा होगा, जैसे कि हमारा रेक्टेंगल एक क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, उसके सारे एंगल्स क्या होते हैं, 90 डिग्री के होते हैं। तो ये सब प्रॉपर्टीज हमने पढ़ी है अपने लोअर स्टैंडर्ड में, राइट। और आगे क्या लिखा है, In this standard, we are going to look at the subject of geometry with a different point of view, which was originated by the Greek mathematician Euclid. यानी कि यहाँ पे हमको क्या दिया है कि इस स्टैंडर्ड में हम लोग Geometry को एक अलग नजरिए से देखेंगे, ओके। यानी कि Geometry के बारे में जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो होगा ना वो थोड़ा सा अलग होगा। अब अलग क्यों होगा, क्योंकि ये जो हमारा अलग नजरिया है वो हमको किसने दिलाया है, तो हमारे जो ग्रीक मैथमेटिशियन है ये यूक्लिड सर, उन्होंने हमको Geometry को एक अलग नजरिए से देखना सिखाया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो हमारे यूक्लिड सर है इन्होंने हमको Postulates के बारे में बताया, इन्होंने हमको Theorems क्या होते हैं वो बताया और Proof क्या होता है वो बताया है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि व्हाट इज Postulates. तो यहाँ पे क्या दिया है, geometrical statements which were accepted by all and call them Postulates. यानी कि यहाँ पे क्या दिया है, ऐसे ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट्स जो सबने एक्सेप्ट किए हैं, ओके, सबने एक्सेप्ट किए हैं, उनको हम बोलते हैं Postulates. और यहाँ पे देखो यूक्लिड सर ने हमको कुछ Postulates जो दिए हैं वो क्या क्या है, यहाँ पे देखो लिखा भी है, some of the Euclid's postulates are given below. तो यहाँ पे देखो Postulates क्या होते हैं, फिर से बता देती हूँ, ऐसे ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट होते हैं जो सबने एक्सेप्ट किए हैं, ओके, सबने एक्सेप्ट किए हैं तो उन्हीं को हम बोलते हैं Postulates. जैसे कि ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट कौन कौन से है जो क्या है हमारे Postulates है, तो यहाँ पे देखो number 1, there are infinite lines passing through a point. यहाँ पे देखो ये क्या है, एक ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है, ठीक है। यहाँ पे लिख देती हूँ जीएस, जीएस मतलब ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट। तो ये देखो एक ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो क्या है, सबने एक्सेप्ट किया है, ओके, पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट किया है। और ये ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट क्या बोलता है कि एक पॉइंट से हम लोग इनफाइनाइट लाइन क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। या हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि एक पॉइंट से इनफाइनाइट लाइन क्या होती है, पास होती है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा ये पॉइंट है, ठीक है, ये हमारा पॉइंट है और इस पॉइंट से देखो कितने लाइन पास हो सकते हैं, इनफाइनाइट लाइन पास हो सकते हैं, यानी कि बहुत सारे लाइन क्या हो सकते हैं, एक पॉइंट से पास हो सकते हैं, है ना। तो इस स्टेटमेंट को सबने एक्सेप्ट किया है। तो ये जो ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट्स है वो होते हैं हमारे Postulates, ठीक है। तो ये एक पोस्टुलेट है। और वैसे ही सेकेंड देखो, second geometrical statement, there is one and only one line passing through two points. यानी कि यहाँ पे क्या दिया है, अगर हमारे पास क्या है, दो पॉइंट्स है, ठीक है। अगर हमारे पास क्या है, यहाँ पे सपोज करो कि ये दो पॉइंट्स है, तो दो पॉइंट से सिर्फ एक और एक लाइन ही पास हो सकती है। ओके, तो जैसे कि यहाँ पे भी देख लो, ये हमारे यहाँ पे दो पॉइंट्स है, that is R and S, और ये दोनों पॉइंट से कितने लाइन पास कर सकते हो, ओनली वन लाइन, है ना। वैसे ही ये दोनों जो पॉइंट है, सपोज करो कि ये दोनों पॉइंट को नाम देते हैं, दे देते हैं हम लोग ए एंड बी, तो इस पॉइंट से आप कितने लाइन पास कर सकते हो, यानी कि ये दोनों पॉइंट से आप कितने लाइन पास कर सकते हो, सिर्फ एक, है ना। तो यहाँ पे हम लोग सपोज करो कि लाइन बना देते हैं, ये देखो सिर्फ एक लाइन क्या हो सकती है, पास हो सकती है दो पॉइंट से। तो ये भी क्या है, एक ऐसा ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो क्या है, ट्रू है और सबने एक्सेप्ट किया है। ओके, तो ये हो गया हमारा पोस्टुलेट। वैसे ही थर्ड देखो, थर्ड पोस्टुलेट जो हमको आ, सर ने दिया है वो कौन सा है, A circle of given radius can be drawn taking any point as its center। यानी कि हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर हमारे पास क्या है, पॉइंट है, तो उस पॉइंट को हम लोग एज अ सेंटर मान के कोई भी रेडियस का सर्कल बना सकते हैं, ठीक है। समझ में आया? देखो सपोज करो कि यहाँ पे देखो मैंने तीन पॉइंट्स ऑलरेडी बना के रखे हैं, तो हम कोई भी पॉइंट को क्या मानेंगे, एज अ सेंटर मान के कोई भी रेडियस का सर्कल बना सकते हैं बिंदास। जैसे कि हमने सपोज करो कि ये पॉइंट लिया और इस पॉइंट को हमने एज अ सेंटर माना, और अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को एज अ सेंटर मान के कोई भी रेडियस का सर्कल बनाओ ना, कोई भी रेडियस का सर्कल बना सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देखो हमने ये सर्कल बना दिया ऑफ एनी रेडियस, है ना। और वैसे यहाँ पे देखो इस पॉइंट को हम लोग क्या मानेंगे, एज अ सेंटर मानेंगे, और हम क्या कर सकते हैं, कोई भी रेडियस का बिंदास सर्कल बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने ये वाले रेडियस का सर्कल बना दिया, मतलब अभी रेडियस क्या है वो तो नहीं पता, लेकिन हम कोई भी रेडियस का सर्कल बना सकते हैं। वैसे यहाँ पे देखो ये हमारा तीसरा पॉइंट है, इसको एज अ हम लोग क्या मान लेते हैं, सेंटर मान लेते हैं, और हम क्या बना सकते हैं, कोई भी रेडियस का सर्कल बना देते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने ये छोटा सा रेडियस लिया और हमने सर्कल बना दिया, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक ऐसा ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो सबने एक्सेप्ट किया है, तो दिस इज पोस्टुलेट। वैसे ही यहाँ पे देखो फोर्थ वन क्या दिया है, all right angles are congruent with each other, यानी कि जो राइट एंगल्स होते हैं ना वो क्या होते हैं, कॉन्ग्रेंट होते हैं, यानी कि सारे राइट एंगल्स, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ऑल राइट एंगल्स, यानी कि जितने भी राइट एंगल्स है वो क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए एक दूसरे को। जैसे कि यहाँ पे देखो ये एक राइट एंगल है, ये एक राइट एंगल है और ये भी एक राइट एंगल है, तो ये तीनों राइट एंगल क्या है, कॉन्ग्रेंट है। ओके, अब बहुत लोग के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये कॉन्ग्रेंट कैसे है। यहाँ पे देखो ये थोड़ा सा हमको मीडियम साइज का लग रहा है, ये छोटे साइज का लग रहा है और ये बड़े साइज का लग रहा है, तो ये तीनों कॉन्ग्रेंट कैसे हुए? लेकिन यहाँ पे क्या बोला है कि एंगल कॉन्ग्रेंट होते हैं, ठीक है। एंगल क्या है, यानी कि जो राइट एंगल है ना, ये एंगल जो है ना वो क्या है, कॉन्ग्रेंट होता है। और वैसे भी यहाँ पे देखो ये रेज है, और मैंने आपको रेज के बारे में पहले भी बताया था, ये एरो का मतलब क्या होता है कि ये रेज जो है वो एक्सटेंड होती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो ray है वो यहाँ से, यानी कि यहाँ पे एरो है ना, इसलिए यहाँ से एक्सटेंड होगी, और वैसे ही ये जो ray है वो यहाँ से एक्सटेंड होगी, है ना। वैसे ही यहाँ पे ये एरो का मतलब है ये यहाँ से एक्सटेंड हो रही है और यहाँ से एक्सटेंड हो रही है। तो यानी कि जो भी हमारे राइट एंगल्स होते हैं, ये देखो ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल, ये तीनों क्या है, राइट एंगल हो गए, यानी कि राइट एंगल है और ये क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए। कॉन्ग्रेंट का मतलब समझते हो ना, कॉन्ग्रेंट का मतलब इक्वल या we can also say same. तो हमारे जो जितने भी राइट एंगल्स है वो क्या होते हैं, एक दूसरे को कॉन्ग्रेंट, कॉन्ग्रेंट होते हैं। तो ये भी क्या है, एक ऐसा ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो सबने एक्सेप्ट किया है, ठीक है। अभी आपको भी एक्सेप्ट कर लेना चाहिए इसको। तो ये क्या है, हमारा Postulate है। तो चलो फिफ्थ जो हमारा Postulate है जो हमको यूक्लिड सर ने दिया है वो क्या दिया है, if two interior angles formed on one side of a transversal of two lines add up to less than two right angles, then the line produced on that direction intersect each other. यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी क्या है, ये एक ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो सबने एक्सेप्ट किया है। ओके, तो ये भी क्या होगा, हमारा Postulate होगा। अब यहाँ पे देखो इसको थोड़ा सा समझते हैं, क्योंकि समझना भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर डायरेक्टली मैंने बोल दिया कि हाँ ये एक्सेप्ट हो गया है तो कैसे एक्सेप्ट हुआ है जरा मैं आपको बताती हूँ। पहले इसका मतलब समझाती हूँ, मतलब ये क्या लिखा है, तो इसको मैं ओन लैंग्वेज में समझाऊँगी। ओके, तो यहाँ पे सपोज करो कि हमारे पास क्या है, टू लाइन्स है, ठीक है। यहाँ पे क्या है हमारे पास, दो लाइन्स है। तो यहाँ पे देखो ये लाइन एम है और एन है, और ये क्या है हमारा ट्रांसवर्सल है, ठीक है। ये क्या है हमारा ट्रांसवर्सल है। तो लाइन एल क्या है हमारी, ट्रांसवर्सल है। तो यहाँ पे देखो इंटीरियर एंगल क्या होते हैं, यहाँ पे देखो इंटीरियर एंगल का जिक्र हुआ है ना, तो इंटीरियर एंगल क्या होते हैं, ये जो हमारे, ये देखो ये जो हमारी लाइन है ना, उसके अंदर के जो एंगल्स होते हैं दैट इज इंटीरियर एंगल। जैसे कि यहाँ पे देखो ये इंटीरियर एंगल है, ये भी इंटीरियर एंगल है, ये भी इंटीरियर एंगल है और ये भी इंटीरियर एंगल है, ठीक है। तो ये जो दो लाइंस है उसके अंदर जो एंगल्स हो गए उनको हम लोग बोलते हैं इंटीरियर एंगल। इंटीरियर मतलब क्या, इनसाइड, ओके। तो इसलिए ये हमारे सारे, यानी कि ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल क्या होगा, इंटीरियर एंगल होगा। इसको थोड़ा सा मैं नाम दे देती हूँ, जैसे कि सपोज करो कि ये, ये एंगल वन है, ठीक है, ये वाला जो एंगल है वो वन लिया हमने, ये वाला जो एंगल है उसको सपोज करो टू लिया, ये जो एंगल है उसको सपोज करो 3 लिया और इस एंगल को हमने 4 लिया, तो ये सारे हमारे इंटीरियर एंगल है। अब यहाँ पे देखो ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो हमको क्या बोलता है कि जो हमारे दो इंटीरियर एंगल फॉर्म होते हैं एक साइड में, यानी कि यहाँ पे देखो ये हमारी एक साइड है और ये हमारी साइड है, ठीक है, this is our right hand side and this is our left hand side. तो यहाँ पे क्या दिया है कि जिस भी साइड में हमारे ऐसे इंटीरियर एंगल फॉर्म हुए हैं सच दैट कि हम, हम जब क्या करते हैं वो दो इंटीरियर एंगल को क्या करते हैं ऐड करते हैं और हमको क्या मिलता है लेस देन मिलता है। यहाँ पे देखो जब हम क्या करते हैं वो दो इंटीरियर एंगल को क्या करते हैं ऐड करते हैं और वो हमको क्या मिलता है लेस मिलता है किसके, टू राइट एंगल के, ठीक है, टू राइट एंगल के लेस मिलता है। तो हम क्या बोलेंगे कि उस साइड में जो हमारी लाइन है ना वो जब हम क्या करेंगे प्रोड्यूस करेंगे यानी कि उसको एक्सटेंड करेंगे तो वो क्या होंगे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? ऑब्वियसली नहीं समझ में आया, ऑब्वियसली नहीं समझ में आया होगा तो टेंशन मत लो, अच्छे से समझाती हूँ, फिर से समझाती हूँ। तो यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे देखो क्या दिया है कि जिस भी साइड में हमारे ऐसे दो इंटीरियर एंगल फॉर्म हुए हैं सच दैट, ध्यान से सुनना कि जब हम क्या करते हैं उनको ऐड करते हैं, जब क्या करते हैं हम लोग उनको ऐड करते हैं तो वो हमको क्या मिलता है less than two right angles मिलता है। टू राइट एंगल्स मतलब क्या, अगर हम लोग दो राइट एंगल्स को ले लेंगे तो that will be equal to what 180 degree, ठीक है। तो डायरेक्टली यहाँ पे 180 डिग्री लिखना चाहिए था, इन लोगों ने टू राइट एंगल्स लिख दिया, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे अगर हमको क्या मिलता है कि ऐसी एक हमारी साइड है, ठीक है, ऐसी सपोज करो कि साइड है कि उस तरफ के दो इंटीरियर एंगल को जब हम क्या करते हैं ऐड करते हैं और वो हमको किसके लेस देन मिलता है 180 डिग्री के लेस देन मिलता है, तो मतलब उस साइड में जो लाइंस होंगे, उस साइड में जो लाइंस होंगे जब हम उसको क्या करेंगे प्रोड्यूस करेंगे तो वो आगे जाके क्या करेंगे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक तो है हमारा ये राइट हैंड साइड और ये है हमारा लेफ्ट हैंड साइड। तो अगर तुम लोग यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे ना तो ये देखो ये दो इंटीरियर एंगल है, राइट। तो जब हम ये दोनों को ऐड करेंगे, यहाँ पे देखो angle one, angle one plus angle four करेंगे और वो अगर हमको क्या मिलता है लेस देन 180 डिग्री मिलता है, तो इसका मतलब यहाँ पे देखो इस साइड में ये जो लाइंस है ना उनको जब हम आगे क्या करेंगे प्रोड्यूस करेंगे तो वो आगे जाके क्या होने वाले हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे ही करेंगे, पक्का इंटरसेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। इंटरसेक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये दोनों इंटीरियर एंगल का जो एडिशन है ना वो क्या है लेस देन 180 डिग्री है। अब सामने से ही देख लो 30 डिग्री प्लस 120 डिग्री करो, 30 डिग्री प्लस 120 डिग्री करो तो वो हमको मिलेगा 150 degree and that is less than 180 degree. यानी कि इस साइड, यानी कि ये जो साइड है हमारा जो लेफ्ट हैंड साइड है उस तरफ के लाइन को अगर हम लोग क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं या एक्सटेंड करते हैं, तो मतलब वो आगे जाके इंटरसेक्ट होने ही होने हैं। और अगर तुम लोग यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखोगे इस साइड के इंटीरियर एंगल को देखोगे ना, जैसे कि यहाँ पे क्या है एंगल 2 एंगल 3, तो एंगल 2 प्लस एंगल 3 को करोगे तो यहाँ पे वो लेस देन 180 डिग्री नहीं होगे। ओके, जैसे कि 150 प्लस 60 डिग्री करो, 150 प्लस 60 डिग्री करेंगे तो हमको मिलेगा 210 डिग्री, है ना। क्या मिलेगा, 210 डिग्री मिलेगा। तो ये क्या है, लेस देन 180 डिग्री नहीं है, this is greater than 180 degree. तो यानी कि इस तरफ को जितना भी प्रोड्यूस करना है बिंदास कर लो, तो वो एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होने वाले। देख लो यहाँ पे प्रोड्यूस करते जाओ करते जाओ करते जाओ, तो वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं होंगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो ये भी क्या है, एक ऐसा ज्योमेट्रिकल स्टेटमेंट है जो एक्सेप्ट हुआ है, सब, अ, सबने एक्सेप्ट किया है, तो दिस इज पोस्टुलेट। तो आई होप आपको पोस्टुलेट का मतलब समझ में आ गया होगा। यहाँ पे उसका डेफिनेशन लिखा है, एक बार और अच्छे से पढ़ लो। अब आगे देखो क्या दिया है, he showed that on the basis of the postulate some more properties can be proved logically. Properties proved logically are called theorem. यानी कि अभी यहाँ पे Theorem का डेफिनेशन आ गया है। यहाँ पे देखो Postulates क्या होते हैं कि जो सबने एक्सेप्ट किए हैं, ऐसे स्टेटमेंट है जो सबने एक्सेप्ट किए हैं और इनको हम लोग प्रूफ नहीं करते हैं। ठीक है, इनको कोई प्रूव करने की जरूरत नहीं है। लेकिन Theorem क्या होते हैं, Theorem ऐसे प्रॉपर्टीज होते हैं जिनको हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो यानी कि ऐसे स्टेटमेंट, ध्यान से सुनो, इसको मैं अपने ओन लैंग्वेज में बताती हूँ। ऐसे जो हमारे ट्रू स्टेटमेंट होते हैं ना, ऐसे जो हमारे ट्रू स्टेटमेंट होते हैं जिनको हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं। ओके, लॉजिकली क्या कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं, तो वो होते हैं हमारे Theorem. क्या होते हैं, वो होते हैं हमारे Theorem. और पोस्टुलेट क्या होते हैं, पोस्टुलेट ऐसे स्टेटमेंट्स होते हैं जिनका कोई प्रूव नहीं होता है, बस उनको एक्सेप्ट किया गया है, सबने उनको एक्सेप्ट किया गया है। ठीक है, इनका कोई प्रूफ नहीं होता है, लेकिन Theorem को हम लोग लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे नीचे आ जाते हैं क्योंकि ये सब हमने देख लिया है। फिर से देख लो Theorems का डेफिनेशन क्या है, a property is suppose to be true if it can be proved logically then it is called a theorem. यानी कि अगर सपोज करो कि हमारे पास क्या है, एक प्रॉपर्टी है, वो क्या है, ट्रू है, ऑब्वियसली वो ट्रू होनी ही चाहिए, और अगर वो ट्रू है और उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं, तो मतलब वो क्या होता है, हमारा Theorem होता है। उसको एक लॉजिकल तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं, तो उस प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं Theorem. ठीक है, Theorem का मतलब समझा। ओके, Proof क्या होता है, देखो the logical argument made to prove a theorem is called the proof. अब यहाँ पे देखो हमने Theorem देख लिया है ना। Theorem क्या है, एक ऐसा ट्रू स्टेटमेंट है, ध्यान से सुनना, फिर से बोल रही हूँ, एक ऐसा ट्रू स्टेटमेंट है, ऑब्वियसली वो जो स्टेटमेंट है या वो जो प्रॉपर्टी है वो ट्रू होनी चाहिए। तो Theorem क्या है, एक ऐसा ट्रू स्टेटमेंट है जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं। ओके, क्या कर सकते हैं, लॉजिकली प्रूव कर सकते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं Theorem. अभी यहाँ पे देखो, ये Theorem को लॉजिकली प्रूव करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक आर्ग्यूमेंट करते हैं। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं। तो उस आर्ग्यूमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, Proof बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Proof बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो Proof का डेफिनेशन क्या है, the logical argument made to prove a theorem is called its proof. यानी कि अभी हम लोग क्या करेंगे, अब ये Theorem तो है हमारा, उसको अभी लॉजिकली प्रूव करना पड़ेगा, तो वो लॉजिकल प्रूव करने के लिए हम लोग कुछ आर्ग्यूमेंट करेंगे। ओके, तो उस आर्ग्यूमेंट को ही हम लोग बोलते हैं Proof. और जो Proof है वो हमारे दो टाइप के होंगे, one is what, one is direct proof and other is indirect proof. Okay, यानी कि Theorem को हम लोग Proof जो करते हैं उसमें भी हमारे पास दो टाइप के Proof है, one is direct proof and one is and another is indirect proof, जो हम लोग आगे देखने वाले हैं। ओके, अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है, when we are going to prove that a conditional statement is true, its antecedent is called given part and the consequent is called part to be proved. यानी कि जब सपोज करो कि हमारे पास क्या है, एक Conditional statement है। ठीक है, Conditional statements आपको पता ही है, if then के फॉर्म में होता है, तो इफ ए देन बी, ये सपोज करो हमारा Conditional statements है, ये एंटीसीडेंट है और ये कॉन्सिक्वेंट है। ठीक है, तो सपोज करो कि ये Conditional statements को हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। ठीक है, इसको हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। तो अब ये मेरा हमारा क्या बन चुका है, एक Theorem बन चुका है। ठीक है, लॉजिकल प्रूव कर सकते हैं इसको, तो मतलब ये Theorem हो चुका है। तो जब भी हमारा Conditional statements क्या होता है, एज अ Theorem होता है, तो उसमें जो एंटीसीडेंट होता है ना, ये एंटीसीडेंट है ना, तो वो हमारा क्या होता है, गिवन पार्ट होता है। ये हमारा क्या होता है, गिवन पार्ट होता है। और जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है वो हमको क्या करना पड़ता है, प्रूव करना पड़ता है। तो इस पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। तो इस पार्ट को हम लोग प्रूव करेंगे। Okay, that is to be proved. इस पार्ट को हम लोग प्रूव करेंगे और इस ये जो है वो हमारा गिवन पार्ट होगा। अब आगे क्या दिया है, there are two types of proof, direct and indirect. तो there are two types of proof है, वही अभी हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि डायरेक्ट Proof क्या होता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या प्रूफ करने वाले हैं, यानी कि कौन सी प्रॉपर्टी को हम लोग प्रूव करने वाले हैं, चलो देखते हैं। Let us give a direct proof of the property of angles made by two intersecting line. यानी कि यहाँ पे अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो प्रॉपर्टी है यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये पूरी एक प्रॉपर्टी है, इसको हम लोग क्या करने वाले हैं, प्रूव करने वाले हैं। ओके, तो जो भी हमारा प्रॉपर्टी होता है दैट शुड बी ट्रू। देखो फिर से मैं बताती हूँ, एक ऐसी प्रॉपर्टी जो क्या है, ट्रू है, और उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक लॉजिकल, एक क्या कर सकते हैं, लॉजिकल उसके लिए Proof बना सकते हैं, या उसका एक लॉजिकल Proof होता है, तो उसी को हम लोग Theorem बोलते हैं। तो यहाँ पे ये Theorem है, देखो ये Theorem लिखा है यहाँ पे। अब इसको प्रूव करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आर्ग्यूमेंट करेंगे, है ना। तो यहाँ पे देखो ये आर्ग्यूमेंट है, this is what, this is argument.
तो ये जो आर्ग्यूमेंट हम लोग कर रहे हैं इसको प्रूव करने के लिए, तो वही होता है हमारा Proof. क्या होता है? Proof होता है। और ये जो हमारा Proof है वो है डायरेक्ट Proof। ओके, डायरेक्टली मतलब हम लोग प्रूव कर रहे हैं, और इनडायरेक्ट Proof कैसा होता है वो नीचे आपको पता चल जाएगा, और फिर आप लोग डिफरेंस अच्छे से डिफरेंस कर सकते हो कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट Proof क्या होता है। तो ये देखो ये Theorem है हमारा, यहाँ पे देखो ये प्रॉपर्टी क्या है हमारी, मतलब कि आ, ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है ये Theorem का, the opposite angles made by two intersecting lines are of equal measures। यानी कि यहाँ पे क्या दिया है कि जो अपोजिट एंगल फॉर्म होते हैं दो इंटरसेक्टिंग लाइन से, वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, यानी कि they are equal in measures. Okay, यानी कि यहाँ पे हमारे पास गिवन में क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास गिवन में होगा कि हमारे पास दो इंटरसेक्टिंग लाइंस है और वो क्या कर रहे हैं, अपोजिट एंगल्स फॉर्म्ड कर रहे हैं। ये हमारा गिवन वाला पूरा पार्ट होगा, ठीक है, ये गिवन वाला पार्ट होगा। और हम क्या प्रूव करेंगे, हम ये प्रूव करेंगे कि वो जो अपोजिट एंगल्स फॉर्म्ड होते हैं दो इंटरसेक्टिंग लाइन से, वो क्या होते हैं, इक्वल मेजर के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे गिवन में क्या लिखेंगे हम लोग कि यहाँ पे देखो ये जो लाइन ए बी है, यहाँ पे देखो ये लाइन ए बी और ये जो लाइन सी डी है वो क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं एट पॉइंट ओ, ठीक है, सच दैट हमारे पास क्या है कि point A O B collinear है और पॉइंट सी ओ डी क्या है, कोलिनियर है। और यहाँ पे हम लोग क्या प्रूव करेंगे कि जो अपोजिट एंगल फॉर्म हुए हैं ये इंटरसेक्टिंग लाइन से, वो क्या है, इक्वल है, ठीक है। यानी कि we will prove that. First हम लोग क्या प्रूव करेंगे, देखो angle A O C is equal to angle B O D, यानी कि यहाँ पे देखो एंगल ए ओ सी और एंगल बी ओ डी ये दोनों क्या है, अपोजिट एंगल है, राइट। यहाँ पे देखो मैं मार्क कर लेती हूँ, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों क्या है, अपोजिट एंगल है, तो ये दोनों को हम लोग क्या करेंगे, इक्वल प्रूव करेंगे। वैसे ही और कौन से अपोजिट एंगल है हमारे, तो यहाँ पे देखो ये वाला एंगल, दूसरा कलर ले लेती हूँ, एक मिनट, दूसरा कलर हमारा, हाँ ठीक है, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों भी क्या है हमारे हमारे अपोजिट एंगल है, तो इनको भी हम लोग इक्वल प्रूव करेंगे। That is angle B O C is equal to angle A O D, ठीक है। तो ये गिवन वाला पार्ट और ये ट्रू टू प्रूव वाला पार्ट। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, आर्ग्यूमेंट करने वाले हैं, यानी कि इसको अभी हमको क्या करना है, प्रूव करना है ना, तो हम अब आर्ग्यूमेंट करेंगे, ओके, और फिर उसी को हम लोग Proof बोलेंगे। तो दिस इज our Proof, और ये हमारा डायरेक्ट Proof है, यानी कि डायरेक्टली हम लोग इसको भी प्रूव करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो Proof करते हैं ना, तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज यूज करते हैं जो ऑलरेडी क्या है, एक्सेप्टेड है बाय ऑल। यहाँ पे देखो ये सब क्या है, एक्सेप्टेड बाय ऑल है, यानी कि अभी Proof में हम लोग देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखो कैसे प्रूव किया गया है, वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी एक बार देख लो। तो यहाँ पे एक मिनट में अच्छे से रफ कर देती हूँ। तो यस, यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या लिखा गया है कि angle A O C plus angle B O C is equal to one eighty degree. जैसे कि एंगल ए ओ सी मतलब ये वाला एंगल, ठीक है, angle A O C plus angle कौन सा, बी ओ सी मतलब ये वाला एंगल, तो ये दोनों एंगल जो है इनका जो सम होगा वो क्या होगा, 180 डिग्री के इक्वल होगा। इसको इक्वेशन नंबर 1 दे देंगे और इनका सम 180 डिग्री के इक्वल क्यों होगा, because they are angles in linear pair. यानी कि यहाँ पे देखो ये स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है और यहाँ पे कोई बीच में ऐसी हमारी लाइन है, ठीक है, ये हम सपोज करो कि ray है, लाइन नहीं है, ray है। तो ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों एंगल का जो एडिशन होगा that is equal to 180 degree, because जो हमारी स्ट्रेट लाइन होती है उसका जो एंगल होता है वो क्या होता है, 180 डिग्री होता है, है ना। तो यहाँ पे देखो ये वाला, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों को जब हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो that will make, that will make equal to what, 180 degree. Okay, वैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट चीज क्या दी है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया है। नेक्स्ट क्या दिया है, एंगल BOC, एंगल BOC मतलब ये वाला एंगल, एंड कौन सा angle, plus angle BOD, BOD, okay, ये वाला एंगल। तो यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों को भी ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, 180 डिग्री के इक्वल मिलेगा। बिकॉज यहाँ पे देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल पूरा क्या बनाते हैं, एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर है, बरोबर। ये दोनों एंगल क्या है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर है, तो that will also add up to 180 degree. हम लोग बोलेंगे एंगल्स इन लीनियर पेयर। तो अब देखो यहाँ पे क्या किया है, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 हमको क्या मिलेगा, क्योंकि इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 का जो राइट हैंड साइड है वो क्या है, सेम है, तो इनका लेफ्ट हैंड साइड भी सेम हो जाएगा। तो ये वाला यहाँ पे लिख दिया है that is equal to this, okay. तो यहाँ पे देखो ये और ये कैंसिल आउट हो जाएगा और हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, angle AOC is equal to angle BOD, यानी कि जो ये हमको प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर लिया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे देखो ये प्रूव हो गया और सिमिलरली करके हमने लिख दिया है कि सिमिलरली ऐसे ही हम क्या करेंगे, ये जो सेकंड वाला है उसको भी प्रूव कर देंगे, ओके। तो फिलहाल हम ये देखेंगे नहीं, बस आपको ये बताना था कि ये है direct proof. This is our directly हमने क्या किया, जो हमारे पास, जो हमारे पास ऑलरेडी प्रॉपर्टीज अवेलेबल थे Geometry में, वो हमने यूज करके इसको डायरेक्टली क्या कर दिया है, प्रूफ कर दिया है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या है, हमारा डायरेक्ट प्रूफ है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि इनडायरेक्ट प्रूफ क्या होता है। इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना, ठीक है। ये थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन बहुत ईजी है, मतलब मैं मुश्किल भी बोलती हूँ, बहुत ईजी भी बोलती हूँ, कोई बात नहीं, ईजी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इनडायरेक्ट प्रूफ क्या होता है, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, मैं आपको ओन लैंग्वेज में समझा दूंगी कि इनडायरेक्ट प्रूफ क्या होता है, उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आपको मैंने ऊपर बताया था कि अगर हमको क्या करना है, कंडीशनल स्टेटमेंट को क्या करना है, प्रूव करना है, तो जो कंडीशनल स्टेटमेंट जो हमारा एंटीसीडेंट होता है वो क्या होता है, हमारा गिवन पार्ट होता है, और जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है वो क्या होता है, हमारा पार्ट टू बी प्रूव्ड, यानी कि इसको हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे, राइट। तो यहाँ पे देखो फिर से एक बार अच्छे से समझाती हूँ कि सपोज करो हमारे पास क्या है, एक कंडीशनल स्टेटमेंट है, and as we know what is conditional statement, जो हमारे इफ देन के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इफ ए then B. तो यहाँ पे देखो ये क्या है, हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है and this is antecedent and ये है हमारा कॉन्सिक्वेंट। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ दिस इज एंटीसीडेंट, बार बार लिख रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और यहाँ पे ये हो गया हमारा कॉन्सिक्वेंट। ओके, तो सपोज करो कि ये कंडीशनल स्टेटमेंट है, इसको हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो ये जो हमारा Theorem है, यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट है ये, और इसको अभी हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। तो जो हमारा एंटीसीडेंट होता है ना, वो हमारा क्या होता है, गिवन वाला पार्ट होता है। ओके, और जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। ये जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है ना, इसी को हम लोग क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो हमारा इनडायरेक्ट Proof है, इनडायरेक्ट Proof में हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे देखो ये जो कॉन्सिक्वेंट है ना, जिसको हमको क्या करना है, प्रूव करना है, तो इनडायरेक्ट Proof में हम लोग क्या करते हैं, हम ये अज्यूम करते हैं, ध्यान से सुनना, हम ये अज्यूम करते हैं कि ये जो हमको प्रूव करना है ना वो क्या है, रॉन्ग है। ठीक है, ये जो हमको प्रूव करना है, जो भी हमको प्रूव करना है वो क्या है, रॉन्ग है। ये हम क्या करते हैं, अज्यूम करते हैं ऐसा। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट करते हैं। क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट करते हैं। ओके, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखो हमने क्या किया है, ये जो कॉन्सिक्वेंट है जो हमको प्रूव करना है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे, लेकिन कौन से तरीके से प्रूव करेंगे, इनडायरेक्ट Proof के तरीके से प्रूव करेंगे। तो इनडायरेक्ट Proof में हम लोग क्या करते हैं, ध्यान से सुनना, हमारा जो ये कॉन्सिक्वेंट है जो हमको प्रूव करना है उसको हम लोग सबसे पहले तो अज्यूम करते हैं कि वो क्या है, गलत है। और अभी अगर ये गलत है तो उसके हिसाब से अभी हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट्स करेंगे। ओके, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक कंक्लूजन में पहुंचेंगे। इसके बाद क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट करने के बाद क्या होता है, हम लोग एक कंक्लूजन में पहुंचते हैं। और ये जो कंक्लूजन होता है ना वो क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होता है। ठीक है, ये जो कंक्लूजन हमको मिलता है वो क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होता है टू द गिवन, यानी कि जो हमारे पास गिवन में है, यानी कि जो हमारा एंटीसीडेंट है उसके क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होता है। कॉन्ट्राडिक्टरी मतलब क्या, अपोजिट। ठीक है, तो यहाँ पे देखो कॉन्ट्राडिक्टरी का मतलब होता है, ध्यान से सुनना, थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा या आपको समझ में भी नहीं आ रहा होगा, लेकिन एक बार ये सुन लो, ये एक बार सुन लोगे ना, फिर इसको हम लोग लाइव करेंगे ना यहाँ पे, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो हम क्या करते हैं, कंक्लूजन में पहुंचते हैं, और ये जो कंक्लूजन होता है वो क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी होता है। कॉन्ट्राडिक्टरी का मतलब क्या होता है, अपोजिट। ठीक है, किसके कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, जो हमारे पास गिवन में है उसके कॉन्ट्राडिक्टरी होता है। ओके, तो यानी कि जो हमको कंक्लूजन में मिला है वो कॉन्ट्राडिक्टरी है आ, जो हमारे पास गिवन में है उसके। तो इसका मतलब यहाँ पे जो हमको कंक्लूजन में मिला है वो क्या है, एक तरफ से गलत है, है ना, ये क्या है, एक तरफ से गलत है। अब ये गलत क्यों हुआ, क्योंकि हमने अजम्पशन जो लिया था वो ही क्या लिया था, गलत लिया था। जो हमने अज्यूम किया था वो ही क्या किया था, गलत किया था। इसका मतलब जो हमारे पास था यानी कि जो हमारा कॉन्सिक्वेंट था वही क्या होगा, हमारा राइट होगा। जो हमारा कॉन्सिक्वेंट है वही क्या होगा, राइट होगा। और ऐसे ही हम लोग क्या करते हैं, ये जो कॉन्सिक्वेंट है उसको हम लोग प्रूव करते हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो डोंट वरी। अब यहाँ पे देखो मैं अच्छे से समा-, अ, समझाती हूँ। ये यहाँ पे वही पूरा लिखा है, ठीक है, इसको पढ़ोगे तो वही जो मैंने आपको समझाया है ना वही लिखा है। तो यहाँ पे देखो हमारे पास एक स्टेटमेंट है, अभी ध्यान से सुनना, ठीक है। ये हमारे पास एक स्टेटमेंट है और ये एक डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट है, ठीक है। ये क्या है, हमारा डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट है जो हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस किया था इसके बारे में। This is our declarative statement. इसने हमसे क्या किया है, कुछ डिक्लेयर किया है या इसने हमको एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है। तो what is our statement, a prime number greater than 2 is odd. यानी कि यहाँ पे देखो इसने कुछ डिक्लेयर किया हमसे, क्या डिक्लेयर किया कि जो भी प्राइम नंबर क्या होते हैं, ग्रेटर होते हैं 2 से, वो सारे ही क्या होते हैं, ऑड होते हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पे देखो प्राइम नंबर्स क्या क्या होते हैं, 2 हमारा पहला प्राइम नंबर है, then 3, then 5, then 7, then 11 and so on. तो यहाँ पे देखो 2 जो है ना वो क्या है, ऐसा एक लौता प्राइम नंबर है जो क्या है, इवन है, और बाकी सारे प्राइम नंबर्स हमारे क्या है, ऑड है। ओके, तो 2 is only even prime number. तो यहाँ पे क्या लिखा है कि जो भी हमारे प्राइम नंबर क्या होते हैं, ग्रेटर देन 2 होते हैं, वो क्या होते हैं, सारे ऑड होते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है, एक ट्रू स्टेटमेंट है, यानी कि ये स्टेटमेंट जो है वो क्या है, एकदम राइट है। ओके, अब हम इसको क्या करेंगे, कंडीशनल स्टेटमेंट के फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे देखो इसको हम लोग कंडीशनल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, कंडीशनल मतलब इफ और देन के फॉर्म में अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, if p is a prime number greater than 2 then it is odd. यानी कि अभी इसी को, इसी स्टेटमेंट को हमने कंडीशनल फॉर्म में लिख दिया। तो यहाँ पे देखो ये कंडीशनल स्टेटमेंट क्या बोलता है कि अगर p क्या है, p एक प्राइम नंबर है और वो क्या है, ग्रेटर देन 2 है। ओके, ग्रेटर देन क्या है, 2 है, तो इसका मतलब वो p क्या होगा, हमारा ऑड नंबर होगा। ठीक है, तो इसी चीज को हम लोग क्या करेंगे, प्रूव करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में बताया था कि अगर हमारा कोई भी स्टेटमेंट क्या है, कंडीशनल स्टेटमेंट है, तो उसमें जो एंटीसीडेंट होगा वो गिवन वाला पार्ट होगा और जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, टू प्रूव करेंगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा गिवन पार्ट क्या होगा, तो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि ये हमारा पूरा क्या होगा, गिवन पार्ट होगा। ठीक है, ये हमारा पूरा गिवन पार्ट होगा, दैट इज पी क्या है, हमारा प्राइम नंबर है, ग्रेटर देन 2 है। तो यहाँ पे देखो गिवन में लिखा है p is a prime number greater than 2। अब यहाँ पे देखो अगर गिवन में हमारे पास क्या है कि p एक ऐसा प्राइम नंबर है जो ग्रेटर देन 2 है, इसका मतलब that is we can say कि 1 and p are the only divisor of p, है ना। यहाँ पे देखो p क्या है, ध्यान से सुनना, बार बार मैं बताती हूँ। P क्या है हमारा ऐसा प्राइम नंबर है जो क्या है, ग्रेटर देन 2 है।
ग्रेटर देन 2 है इसका मतलब क्या कि इसमें से कुछ भी हो सकता है, बरोबर। 3, 5, 7, 11, 13 ये सारे हमारे प्राइम नंबर्स हैं, तो p कुछ भी हो सकता है। तो p, p के जो डिवाइजर हो गए, डिवाइजर मतलब क्या कि p कौन कौन से टेबल में जाएगा बताओ। तो p एक तो 1 के टेबल में जाएगा या तो फिर वो खुद के टेबल में जाएगा, बरोबर। यानी कि जो हमारा प्राइम नंबर है ये p which is greater than 2, इसके जो डिवाइजर हो गए वो क्या हो गए, एक तो 1 होगा या तो वो खुद क्या होगा उसका डिवाइजर होगा। जैसे कि यहाँ पे देखो 3 क्या है हमारा प्राइम नंबर है, बरोबर। तो इसके डिवाइजर कौन कौन है, तो 1 is the divisor of this 3 and जो हमारा 3 है वो भी क्या है इसका डिवाइजर है। डिवाइजर का मतलब क्या होता है कि 3 कौन कौन से टेबल में जाएगा, एक तो 1 के टेबल में जाएगा या तो 3 खुद के टेबल में ही जाएगा। वैसे ही 11 जो है वो कौन कौन से टेबल में जाएगा, या तो 1 के टेबल में जाएगा या तो 11 के टेबल में जाएगा। तो वैसे ही p क्या है हमारा प्राइम नंबर है ना, और वो ग्रेटर देन 2 है, ग्रेटर देन क्या है 2 है, तो मतलब इसके डिवाइजर क्या होंगे, या तो 1 होगा या तो p होगा। ओके, तो इसलिए यहाँ पे यही लिखा है कि that is 1 and p are the only divisor of p, यानी कि p के डिवाइजर क्या होंगे 1 एंड p, बस ये दोनों ही क्या होंगे उसके डिवाइजर होंगे। और यहाँ पे देखो ये जो हमारा कॉन्सिक्वेंट है, क्या कॉन्सिक्वेंट है हमारा कि p क्या है एक ऑड नंबर है, ये हमको प्रूव करना है। तो यहाँ पे देखो मैंने पहले ही बताया था जो कॉन्सिक्वेंट होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, टू प्रूव करते हैं। तो यहाँ पे टू प्रूव होगा हमारा, हमको क्या प्रूव करना है कि p जो है वो क्या है एक ऑड नंबर है। ठीक है, समझ में आया? तो आई होप ये स्टेटमेंट, Conditional statement, गिवन और टू प्रूव आपको समझ में आ गया होगा। चलो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा Theorem है इसको हम लोग प्रूफ करने वाले हैं और इसका जो Proof है वो क्या है हमारा इनडायरेक्ट Proof है। ठीक है, तो ये हमारा इनडायरेक्ट Proof है। तो इनडायरेक्ट Proof में क्या होता है, what is the first step of indirect proof, कि हम लोग को जो प्रूव करना रहता है ना उसको हम लोग क्या अज्यूम करते हैं, उसको हम लोग क्या अज्यूम करते हैं कि वो क्या है गलत है। ओके, यानी कि यहाँ पे देखो ये हमको प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि p is an odd number. लेकिन इनडायरेक्ट Proof में हम लोग क्या करते हैं, इसकी स्टार्टिंग कहाँ से करते हैं कि ये जो हमको प्रूव करना है ना उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि वो क्या है गलत है। तो यहाँ पे हम लोग लेट ले लेते हैं कि यानी कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अज्यूम करेंगे। सपोज मतलब क्या, यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, अज्यूम करने वाले हैं कि p जो है वो क्या है ऑड नंबर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसका ही उल्टा अज्यूम करते हैं। जैसे कि जो हमको प्रूव करना है उसका उल्टा ही, उसका अपोजिट ही हम लोग क्या करते हैं, अज्यूम करते हैं। तो हमने यहाँ पे अज्यूम कर लिया कि p एक ऑड नंबर नहीं है। तो अगर ये ऑड नंबर नहीं है तो अभी हम लोग क्या करेंगे, देखो मैंने नेक्स्ट आपको क्या बताया था कि अगर हमने एक बार अज्यूम कर लिया है कि ये रॉन्ग है तो फिर हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट करेंगे, बरोबर। अभी ये गलत है तो उसके लिए क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट होगा और उसके बाद हम लोग एक कंक्लूजन में पहुंचेंगे। तो यहाँ पे देखो अभी हम लोग यहाँ से लगा के यहाँ तक क्या करेंगे, ये स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी हमने अज्यूम तो कर लिया कि P हमारा ऑड नंबर नहीं है। अगर अभी वो ऑड नंबर नहीं है तो वो क्या होगा, हमारा इवन नंबर होगा, है ना। हमारे दुनिया में क्या नंबर है, कौन से नंबर है, एक तो ऑड नंबर है, एक इवन नंबर है। तो यानी कि अगर P हमारा ऑड नंबर नहीं है तो वो इवन नंबर हो गया। तो अगर P इवन नंबर है तो इसका मतलब P का एक डिवाइजर क्या होगा, 2 होगा। अब यहाँ पे देखो, जो भी हमारे इवन नंबर्स होते हैं, ध्यान से सुनना, जो भी हमारे इवन नंबर्स होते हैं तो उनका एक डिवाइजर क्या होता है, 2 तो होता ही है, है ना। उनका एक डिवाइजर क्या होगा, 2 तो होगा ही होगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल 4 ले लो, 4 हमारा एक इवन नंबर है तो इसका डिवाइजर क्या होगा, 2 तो होने ही वाला है, क्योंकि जो भी हमारे इवन नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे 2 के टेबल में आते ही आते हैं। तो अगर p इवन नंबर निकला तो इसका मतलब उसका एक डिवाइजर क्या होगा, 2 होगा। इसको एज अ इक्वेशन नंबर 1 दे देंगे। लेकिन हम क्या बोलेंगे, बट हमारे पास गिवन में क्या है, बट हमारे पास गिवन में क्या है कि p क्या है, एक ऐसा प्राइम नंबर है जो ग्रेटर देन 2 है और उसके पास सिर्फ 1 एंड p क्या है, डिवाइजर है, है ना। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे but it is given that कि p एक प्राइम नंबर है विच इज ग्रेटर देन 2, और अगर ये ग्रेटर देन 2 है तो इसका मतलब क्या है कि उस p के जो डिवाइजर हो गए वो क्या हो गए, 1 एंड p, है ना। वो हमने ऑलरेडी गिवन में देख लिया था। तो ये हमारा इक्वेशन नंबर 2 है। तो यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर 1 क्या बोलता है कि p का डिवाइजर क्या होगा, 2 होगा। लेकिन इक्वेशन नंबर 2 हमको क्या बोलता है कि p का डिवाइजर सिर्फ 1 एंड p है। तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 क्या है, कॉन्ट्राडिक्टरी है, यानी कि अपोजिट है, है ना। तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 जो है, यानी कि statements 1 and 2 are contradictory. तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे कि ये हमको कॉन्ट्राडिक्टरी क्यों मिला, क्योंकि हमने जो अज्यूम किया था ना वो गलत अज्यूम किया था। तो यहाँ पे therefore the assumption that p is not odd is false, यानी कि यहाँ पे ये जो हमने अज्यूम किया है ना वो क्या किया है, गलत अज्यूम किया है, इसलिए हमको यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स मिले। ओके, अगर हमने ये गलत अज्यूम किया है तो इसका मतलब क्या कि जो हमको प्रूव करना था, यानी कि जो हमको दिया था टू प्रूव में, वही क्या है हमारा राइट है। तो इसका मतलब हम लोग बोल देंगे कि, अ, जो हमारा p है वो क्या है, एक ऑड नंबर है, ठीक है। तो this proves that the prime number greater than 2 is odd, यानी कि जो भी प्राइम नंबर हमारे क्या होते हैं, ग्रेटर देन 2 होते हैं, वो ऑड ही होंगे, ठीक है। तो इसको इनडायरेक्ट Proof बोलते हैं। हम लोग इनडायरेक्ट वे से क्या करते हैं, Theorems को प्रूव करते हैं, इसलिए इसको इनडायरेक्ट Proof बोला जाता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये Proof क्या है। अगर अभी तक नहीं समझा तो let me explain you again, बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊँगी। यहाँ पे देखो ये एंटीसीडेंट है, ये हमारा गिवन वाला पार्ट होगा। ओके, तो यहाँ पे ये गिवन में लिख दिया। तो P क्या है, हमारा प्राइम नंबर है ग्रेटर देन 2।
अगर ग्रेटर ग्रेटर देन टू हमारा प्राइम नंबर है, इसका मतलब उसके कौन कौन से डिवाइजर होंगे? एक तो वन उसका डिवाइजर होगा, देखो जैसे कि यहाँ पे भी हमने देखा था थ्री का डिवाइजर कौन है? वन एंड थ्री है। इलेवन का डिवाइजर कौन है? वन एंड इलेवन है। ओके तो वैसे ही पी पी क्या है? हमारा प्राइम नंबर है ग्रेटर देन टू है, तो इसका डिवाइजर क्या होगा? वन एंड पी, ये दोनों ही इसके डिवाइजर होंगे। ओके और हमको क्या प्रूव करना है कि पी क्या है? एक ऑड नंबर है, और इसको हम लोग इनडायरेक्ट Proof से प्रूव करेंगे। तो इनडायरेक्ट Proof का फर्स्ट स्टेप क्या होता है कि जो हमको प्रूव करना रहता है, यानी कि जो हमारा कॉन्सिक्वेंट होता है उसका ही अपोजिट हम लोग क्या करते हैं, अज्यूम करते हैं। तो हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे कि ये जो p है वो हमारा ऑड नंबर नहीं है। अगर ये हमारा ऑड नंबर नहीं है तो अभी हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आर्ग्यूमेंट्स करेंगे। अगर ये ऑड नंबर नहीं है तो इवन नंबर होगा, अगर ये इवन नंबर है तो उसका एक डिवाइजर क्या होगा, टू होगा, यानी कि सारे इवन नंबर का एक डिवाइजर तो टू होता ही होता है। जैसे कि यहाँ पे देखो टेन हमारा इवन नंबर है तो इसका डिवाइजर क्या होगा, इसका डिवाइजर टू तो होना ही है, है ना, क्योंकि टेन जो है वो टू के टेबल में जाएगा। तो यानी कि अगर p हमारा क्या है, इवन नंबर है, तो उसका एक डिवाइजर होगा टू, इसको हमने दे दिया इक्वेशन नंबर वन। लेकिन हमारे पास तो गिवन में क्या है कि p जो है उसके डिवाइजर क्या है, वन एंड p, ये दोनों ही उसके डिवाइजर है। ओके और p जो है वो क्या है, ग्रेटर देन टू है, तो इसका टू तो डिवाइजर होगा ही नहीं, है ना। तो हमने वही लिखा कि one and p are the only divisor of p। तो यानी कि इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू क्या है, कॉन्ट्राडिक्टरी है, यानी कि अपोजिट है। तो इसका मतलब हम क्या बोलेंगे कि जो हमने अज्यूम किया है वो गलत अज्यूम किया है, तो इसका मतलब जो हमको दिया था वही हमारा क्या था, राइट था। ठीक है, our assumption was wrong, therefore हम बोल सकते हैं कि p क्या है, हमारा ऑड नंबर है, यानी कि जो भी प्राइम नंबर ग्रेटर देन टू होते हैं वो क्या होंगे, ऑड नंबर होंगे। ठीक है, तो ये था हमारा इनडायरेक्ट Proof. तो आई होप आपको समझ में आ गया होता, हाँ सॉरी आ गया होता नहीं, आ गया होगा। तो यही है हमारे सारे कॉन्सेप्ट ऑफ Practice set 1.3। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Practice set 1.3 को सॉल्व करेंगे। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and take care.